भाजपा सरकार बनेगी तो छात्राओं को मिलेगी स्कूटी। विधानसभा चुनाव के लिए केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने शुक्रवार को भाजपा का दिल्ली संकल्प पत्र घोषणा पत्र जारी किया, जिसमें वादा किया गया कि भाजपा सरकार बनने पर गरीबों को दो रुपये किलो आटा, कॉलेज में पढ़ने वाली गरीब छात्राओं को ई स्कूटी व स्कूली छात्राओं को साइकिल मुफ्त दी जाएगी। इसके अलावा हर घर में नल से स्वच्छ पेयजल, यमुना का पूरी तरह से शुद्धिकरण, जहां झुग्गी वहां मकान से लेकर कई अन्य योजनाओं को देने का दावा किया गया। गडकरी ने कहा कि भाजपा की दिल्ली में सरकार बनने पर दिल्ली के विकास की बुलेट ट्रेन चलाएगी। उन्होंने कहा कि भाजपा का इतिहास दिल्ली से जुड़ा रहा और कई दिग्गज भाजपा नेताओं का दिल्ली से गहरा ताल्लुक रहा है। उन्होंने दावा किया है कि भाजपा दिल्ली की तकदीर बदल देगी। केंद्रीय मंत्री प्रकाश व विधानसभा चुनाव प्रभारी प्रकाश जावड़ेकर, डॉक्टर हर्षवर्धन और दिल्ली भाजपा अध्यक्ष मनोज तिवारी व सांसदों की उपस्थिति में पार्टी का दिल्ली संकल्प पत्र जारी किया गया। गडकरी ने कहा कि दिल्ली देश का ऐसा शहर है जो हिंदुस्तान के लिए अभिमान है। उन्होंने कहा कि मुख्य तौर पर केंद्र सरकार ने एथिक्स, इकोलॉजिकल इन्वायरमेंट और वाटर दिल्ली के लिए तीन चीजों पर काम भी किया है। इन समस्याओं का समाधान व जल प्रदूषण समाप्त करने के लिए नमामि गंगे परियोजना पर काम किया। इसमें बीस हजार करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट पर काम शुरू किया गया। गंगा में मिलने वाली चालीस नदियों को शुद्ध करने का कार्य जारी है। यमुना के लिए छह हजार करोड़ रुपए का काम शुरू किया जा चुका है। जल प्रदूषण से मुक्ति का कार्य अंतिम कगार पर है। उन्होंने कहा कि हिमाचल सहित छह राज्यों के साथ हुए करार के बाद अब आने वाले दिनों में दिल्ली में पानी की समस्या दो हजार सत्तर तक के लिए पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी। वायु प्रदूषण के लिए पचपन हजार करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट पर काम किया गया। सड़क इंफ्रा पर सोलह हजार करोड़ रुपए दिल्ली ईस्टर्न वेस्टर्न पेरिफेरल पर खर्च किया गया। इससे दिल्ली में नाहक आने वाली ट्रैफिक कम हुआ और प्रदूषण घटा है।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।